दोस्तों आज की वीडियो एक और धमाकेदार वीडियो होने वाली है। एक एयर ड्रॉप है जिसको हम क्लेम करेंगे, साथ ही साथ एक टेस्टनेट का एयर ड्रॉप है जिसको ज्वाइन करेंगे। उसके अलावा zksync और layer zero का जो पोटेंशियल एयर ड्रॉप है उसको लेकर मैं आपको कुछ ट्रिक्स देने वाला हूं ताकि आप फ्यूचर में ज़्यादा से ज़्यादा टोकन्स के लिए एलिजिबल हो पाएँ। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Empower Airdrop की। तो यहाँ पर आके आपको चेक करना है कि आपको कितने टोकन्स मिले हैं, लेकिन चेक करने से पहले आपको ये नेटवर्क अपने वॉलेट में ऐड करना होगा। तो आपको इस वेबसाइट के ऊपर आ जाना है, सभी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। इस वेबसाइट के ऊपर आके सबसे पहले आपका जो केपलर वॉलेट है वो आपको यहाँ से कनेक्ट करना है। वॉलेट कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो कॉस्मोस लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर सर्च करना है एम्पावर। सभी नेटवर्क आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। तो ये जो एम्पावर नेटवर्क है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद add Empower to Keplr wallet के ऊपर आपको क्लिक करना है। एक छोटा सा पॉपअप आपके वॉलेट में आएगा, आपको अप्रूव करना है और नेटवर्क को ऐड कर लेना है। जब आप नेटवर्क को ऐड कर लेंगे तो उसके बाद आपको इस वेबसाइट के ऊपर आ जाना है और यहाँ पर आपका जो वॉलेट है उसको कनेक्ट करें। वॉलेट कनेक्ट करने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना, चेक एलिजिबिलिटी के ऊपर क्लिक करना है। तो ये आपको बता देगा कि आप कितने टोकन्स के लिए एलिजिबल हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं कितने टोकन्स के लिए एलिजिबल हूँ, A to Z details ये मुझको बता रहा है। ये जो टोकन्स हैं वेस्टिंग के ऊपर हैं, एक साल का टाइम पीरियड है। लीनियरली ये टोकन्स जो है अनलॉक होते चले जाएंगे, हर रोज थोड़े थोड़े टोकन्स जो है अनलॉक होंगे। अब ये जो एयर ड्रॉप है आपको कहीं पर भी जाके क्लेम नहीं करना, सभी टोकन्स इन्होंने डायरेक्टली आपके वॉलेट में भेजे हैं। अभी के लिए आप इन टोकन्स को स्टेकिंग के ऊपर लगा सकते हैं। वो कैसे करना है तो वो मैं एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। ये जो आर्टिकल है जहां पर सभी डिटेल्स इन्होंने बता के रखी हैं, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर आके आप सभी चीज़ों को चेक कर सकते हैं कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया थी, किसको कितने टोकन्स मिले हैं, टोकन की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो किस तरीके से होगी, सभी चीजें इन्होंने यहाँ पर बता के रखी हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन से टोकन को स्टेक करने के ऊपर आपको कितने टोकन्स मिले हैं। पर्सनली मुझे स्टारगेज और ऑस्मोसिस को स्टेक करने के ऊपर ये एयर ड्रॉप मिला है। स्टारगेज की जो मिनिमम क्राइटेरिया थी 251 स्टार टोकन्स थे और ऑस्मोसिस की जो मिनिमम क्राइटेरिया थी 11 ऑस्मोसिस। ये जो है मिनिमम क्राइटेरिया है। अगर आपने ज्यादा स्टेक किए होंगे तो आपको ज्यादा टोकन्स मिले होंगे। ऑस्मोसिस की जो मैक्सिमम कैप है वो है 300 ऑस्मोसिस टोकन और स्टारगेज का जो मिनिमम कैप है वो है 1500 स्टार टोकन। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि आप इन टोकन्स को कैसे स्टेकिंग के ऊपर लगा सकते हैं। तो आपको इस वेबसाइट के ऊपर आ जाना है। सबसे पहले आपका जो वॉलेट एड्रेस है वो आपको यहाँ पर कनेक्ट करना है। उसके बाद आप अपने टोकन्स को यहाँ पर डेलीगेट कर सकते हैं। कुछ वैलिडेटर्स मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि इको स्टार है, पोल्काजू है, विस्पर नोड है। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको डिफरेंट वैलिडेटर्स यहाँ पर दिखाई देंगे, लेकिन ये शुरू के जो तीन हैं जिनके नाम मैंने लिए हैं आप इनको डेलीगेट कर लें। मैं आपको यहाँ पर पोल्काचू के ऊपर स्टेकिंग करके दिखाता हूँ। तो ये जो व्यू लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर स्टेक का एक ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर आप क्लिक करें। नेक्स्ट डेलीगेट के ऊपर क्लिक करें।
आपके पास यहाँ पर जितने टोकन्स दिखाएगा उसमें से एक दो टोकन छोड़ दें, फ्यूचर में आपको गैस पे करने के लिए काम आएगा। उसके बाद आप डेलीगेट के ऊपर क्लिक करें, अप्रूव के ऊपर क्लिक करें और ये ट्रांजैक्शन यहाँ पर होगी। आपके जो टोकन्स हैं वो स्टेकिंग के ऊपर लग जाएंगे, आपको यहाँ पर स्टेकिंग रिवॉर्ड मिलता रहेगा। थोड़े थोड़े करके ये टोकन अनलॉक भी होते रहेंगे। तो फ्यूचर में ये जो है बेसिकली बुल रन की तैयारी है। ये जो छोटे मोटे एयर ड्रॉप हमको मिल रहे हैं, जो जो टोकन्स आपको जहां जहां से मिल रहे हैं उनको अक्यूमुलेट करके रखते रहें। खास तौर पे कॉस्मोस इकोसिस्टम की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर जो टोकन्स हैं आप उनको स्टेकिंग के ऊपर लगा के रिवॉर्ड जनरेट कर सकते हैं। तो ये आपकी प्रिपरेशन है कि आपके पास टोकन्स बढ़ते चले जा रहे हैं। फ्यूचर में जब बुल रन आएगा तो आपको पता है कि हर टाइप का जो कॉइन है वहां पर परफॉर्म करता है, तो उस टाइम आप अपने टोकन्स को अनस्टेक करके सेल भी कर पाएंगे। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं फिना कैश की। तो इसका एयर ड्रॉप मैंने आपके साथ शेयर किया था। काफ़ी सारे दोस्त कह रहे थे कि ये जो टोकन है हमें अपने वॉलेट में दिखाई नहीं दे रहा। तो भाई बहुत ही सिंपल है, आप यहाँ पर आके अपना वॉलेट कनेक्ट करें। ये जो ऐड टू केपलर वॉलेट लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। एक छोटा सा पॉपअप आपके वॉलेट में आएगा, आपको और कुछ भी नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है अपने वॉलेट में। आपके वॉलेट में ही आपको कनेक्ट करके या फिर अप्रूव करके एक ऑप्शन दिखाई देगा, उसके ऊपर आप क्लिक करें तो ये टोकन आपके वॉलेट में ऐड हो जाएगा। उसके बाद जब आप यहाँ पर सर्च करेंगे तो ये टोकन आपको दिखाई देगा। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ एयर ड्रॉप थे जो कि क्लेम करने थे। अब हमको बात करनी है एक टेस्ट नेट की। यहाँ पर 18 मिलियन फंड्स इन्होंने रेज किए हैं। Omni Network की मैं बात कर रहा हूँ। तो कुछ टास्क हैं जो कि आपको यहाँ पर कंप्लीट करना है। फ्यूचर में इनका एयर ड्रॉप हो सकता है। स्टार्टिंग में आपको पता है हर प्रोजेक्ट कहता है कि भाई हम एयर ड्रॉप नहीं कर रहे, हमारा कोई प्लान नहीं है, लेकिन जो चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हैं कम से कम आप उनको ट्राई आउट कर लें। अगर प्रोजेक्ट टेस्टनेट के ऊपर है तो उसको टेस्टनेट के ऊपर ट्राई करें। अगर कोई प्रोजेक्ट मेननेट के ऊपर है, उनका टोकन नहीं है, तो उसको आपको मेननेट के ऊपर ट्राई करना है, मतलब कि यूज़ करना है। तो इसको हम आज टेस्टनेट के ऊपर ट्राई आउट कर लेंगे। स्टेप बाय स्टेप सभी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट के ऊपर आ जाना है, यहाँ पर इंक्लूड टेस्टनेट के ऊपर क्लिक करना है। ऊपर यहाँ पर सर्च नेटवर्क में आप Omni लिखेंगे तो ये वाला नेटवर्क आ जाएगा। आपको सिंपली ऐड टू मेटामास्क के ऊपर क्लिक करके इस नेटवर्क को ऐड कर लेना है। मैंने ऑलरेडी ऐड करके रखा है तो यहाँ पर इसको स्विच कर लेता हूँ। नेटवर्क ऐड करने के बाद आपका जो वॉलेट एड्रेस है वो आप कॉपी कर लें और इस वेबसाइट के ऊपर आएँ, अपना जो वॉलेट एड्रेस है वो यहाँ पर पेस्ट करें, फंड्स के ऊपर क्लिक करें और थोड़ा बहुत फॉसेट क्लेम कर लें। तो जब आपको फॉसेट मिल जाएगा तो उसके बाद आप इनके टेस्ट नेट के जो प्रोडक्ट हैं उनको ट्राई आउट कर सकते हैं। सबसे पहले एक NFT है जो कि आपको मिंट करनी है। यहाँ पर भी सबसे पहले आपका जो वॉलेट एड्रेस है वो आपको कनेक्ट करना पड़ेगा। कनेक्ट मेटामास्क के ऊपर क्लिक करें। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है मिंट एंट्री पास, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। छोटी सी एक ट्रांजेक्शन है, इसको कंफर्म करें तो ये वाली जो NFT है आप मिंट कर लेंगे। उसके बाद आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है, आपका जो वॉलेट एड्रेस है उसको कनेक्ट करें। देख लीजिएगा भाई, जिस वॉलेट से आप टेस्ट नेट को यूज करते हैं वही वॉलेट आपको यहाँ पर कनेक्ट करना है। वॉलेट कनेक्ट हो गया। उसके बाद आपको थोड़ा बहुत Omni टोकन यहाँ पर डिपॉजिट करना है। जो टेस्ट नेट के टोकन हमने क्लेम किए थे, फॉसेट हमको मिला था, उसमें से थोड़े बहुत टोकन आपको यहाँ पर डिपॉजिट करने हैं। तो मैंने यहाँ पर 4 टोकन्स लिखा है। डिपॉजिट फंड्स के ऊपर क्लिक करें, ट्रांजैक्शन को अपने मेटामास्क में कंफर्म करें। डिपॉजिट यहाँ पर हो गया है।
अब आपको क्या करना है, कल परसों यहाँ पर दोबारा आएँ, विड्रॉ के ऊपर क्लिक करें। जितने टोकन्स आपने यहाँ पर डिपॉजिट किए थे, जैसे कि मैंने यहाँ पर 6 टोकन्स डिपॉजिट किए हैं, तो इसमें से 1-2 टोकन जो है विड्रॉ कर लें, क्योंकि आपको प्लेटफॉर्म को टेस्ट आउट करना है, तो विड्रॉ कर लें। साथ ही साथ यहाँ पर क्लेम के ऊपर जो टोकन्स आपने अर्न किए होंगे, जैसे कि यहाँ पर दिखा रहा है 0.0006 टोकन्स जो है स्टेकिंग रिवॉर्ड मुझको मिला है, तो इन टोकन्स को भी क्लेम कर लें। लेकिन ये अभी नहीं करना, 2-3 दिन छोड़ें, उसके बाद आके ये 2 ट्रांजेक्शन्स आपको करनी है। उसके अलावा इनकी कुछ NFTs हैं गैलेक्सी के ऊपर जो कि आप क्लेम कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, छोटे छोटे टास्क हैं कि भाई आप इनका ट्विटर जो है फॉलो करें, ट्विटर के ऊपर एक पोस्ट है जिसको आप लाइक करें, डिस्कॉर्ड के ऊपर अपने आप को वेरीफाई करें। ये सारे काम तो आपको वैसे भी करने होते हैं। कोई भी एयर ड्रॉप अगर आप ज्वाइन करते हैं तो उनका जो ट्विटर है, डिस्कॉर्ड है, वो तो आपको वैसे भी फॉलो करना होता है ताकि सारी अपडेट्स आपको मिलती रहें। ये जो है एक NFT है, उसके अलावा एक और दूसरी NFT है। यहाँ पर भी छोटे मोटे टास्क हैं, जैसे कि इनका जो Omni स्पेस है गैलेक्सी के ऊपर, यहाँ पर फॉलो के ऊपर क्लिक करें, इनको यहाँ पर फॉलो कर लें। बाकी के जो 2 टास्क हैं वो तो आपने पहले से ही करके रखे होंगे, तो आप इसके लिए भी एलिजिबल हो जाएंगे। इन दोनों NFTs को आपको क्लेम कर लेना है। तो भाई Omni Network को लेकर फिलहाल इतना ही। फ्यूचर में जो नए प्रोडक्ट यहाँ पर लॉन्च होंगे इस नेटवर्क के ऊपर, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन अभी हम बात कर लेते हैं एक क्वेश्चन की जो कि बार बार मुझसे पूछा जा रहा है। layer zero की बात करेंगे, zksync की बात करेंगे। काफ़ी सारे दोस्त कह रहे हैं कि सर यहाँ पर तो बहुत सारे वॉलेट एक्टिव हैं। अगर आप बात करोगे zksync की तो 1 मिलियन का जो नंबर है वो यहाँ पर क्रॉस हो चुका है। ये सारे के सारे यूनिक वॉलेट एड्रेसेज हैं। इसी तरीके से layer zero के ऊपर तकरीबन 2.4 मिलियन यहाँ पर एक्टिव हैं। क्वेश्चन ये आ रहा है कि भाई ये एयर ड्रॉप कैसे करेंगे? तो भाई मैं आपको सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ कहूँगा कि ये सोचने के ऊपर अपना टाइम वेस्ट मत करें। आपको जो स्ट्रेटजी मैंने दे के रखी है उसको फॉलो करें, आप अपना काम करते चले जाएं। वीकली बेसिस के ऊपर नए नए जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं उनको यूज़ करें। नए कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या है कि अलग अलग टोकन्स में ट्रेड करें, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर छोटे मोटे अमाउंट से लिक्विडिटी दें, फिर लिक्विडिटी को विड्रॉ करें। इस टाइप से अगर आप यहाँ पर ट्रांजैक्शंस करेंगे तो आप अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट्स को यूज़ करेंगे। बाकी आपको पता है कि आर्बिट्रम ने किस तरीके से एयर ड्रॉप किया। मैं कहता हूं कि भाई आप इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देख लो, ये जो पॉइंट्स हैं इनको अच्छे तरीके से एनालाइज करो, इसके हिसाब से अपने आप को एलिजिबल बनाओ। मतलब इन पॉइंट्स को आप चेक मार्क करते चले जाएं। इसमें यहाँ पर तकरीबन सारी चीज़ें कवर हुई हैं कि आपने जो ट्रेड्स की हैं उनमें कितना गैप है, कितने महीनों में आपने ट्रेड्स की हैं, डिफरेंट मंथ्स की बात कर रहे हैं, कितने डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जो कि आपने यूज़ किए हैं, कितना वॉल्यूम आपने जनरेट किया है, ब्रिज यूज़ किया है कि नहीं। तो सिंपल वर्ड्स में जो स्ट्रेटजी मैंने आपको दे के रखी है उसी स्ट्रेटजी के तहत आपको अपना काम करते रहना है। मेरे हिसाब से जितने भी वॉलेट्स यहाँ पर इंक्रीज होंगे आपको कोई इशू नहीं होने वाला, क्योंकि एयर ड्रॉप ये इस तरीके से करेंगे, जिसने जितने ज़्यादा प्लेटफॉर्म को यूज़ किया होगा, जितनी ज़्यादा ट्रांजैक्शंस होंगी, जितनी ज़्यादा वॉल्यूम होगी, जितने ज़्यादा अलग अलग दिनों के ऊपर, अलग अलग हफ्तों के ऊपर, अलग अलग महीनों में आपने इनके नेटवर्क को यूज़ किया होगा, तो उतने ज़्यादा टोकन्स आपको मिले होंगे। ये छांटी करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। मैं आपको एक चीज़ कह रहा हूँ कि यहाँ पर आपको 1 मिलियन का नंबर दिखाई दे रहा है, लेकिन zksync वाले तो चाहते होंगे यहाँ पर 10 मिलियन हो जाएं। आप यहाँ पर 1-2 मिलियन को देख के परेशान हो रहे हो, वो लोग वहाँ पर खुश हो रहे हैं। छांटी करना कोई मसला नहीं है। आप बस सिंपली क्या करो, जितने भी चेक मार्क्स मैंने बताए हैं उनको कंप्लीट करें। टॉप 100K के अंदर भी अगर आपका वॉलेट आता है तो आपको अच्छे खासे टोकन्स यहाँ पर मिलेंगे। आर्बिट्रम की अगर हम बात करें तो ज़्यादातर लोगों को यहाँ पर 1000, 2000 इस तरीके से टोकन्स मिले थे। कुछ ऐसे थे जो कि 3000, 4000 तक भी पहुंचे थे, लेकिन बहुत कम लोग ऐसे थे जो कि 6000 को क्रॉस किए थे। तो ये कोई इशू नहीं है, छोटे मोटे टोकन से पकड़ा देंगे, जिन्होंने थोड़ा बहुत यूज़ किया होगा, जिन्होंने ज़्यादा यूज़ किया होगा उनको ज़्यादा टोकन्स मिलेंगे। बाकी जो काम की चीज़ मुझे आपके साथ शेयर करनी थी, तो एक और क्राइटेरिया फ्यूचर में ऐड हो सकता है, zksync के अंदर भी हो सकता है, layer zero में भी हो सकता है, कि भाई आपने कितना गैस फीस स्पेंड किया है। क्योंकि पीका का जो एयर ड्रॉप हुआ है, आप यहाँ पर देखें, इन्होंने क्राइटेरिया में ये चीज़ रखी है कि भाई आपने हमारे प्लेटफॉर्म को यूज़ किया, कितनी ट्रेडिंग में आपने फीस दी है। डेफिनेटली जिसने ज़्यादा ट्रेड्स किए होंगे उन्होंने ज़्यादा फीस दी होगी। तो यहाँ पर जो मिनिमम क्राइटेरिया थी $5 आपने कम से कम खर्च किए हों फीस में, मैंने तो इतने भी नहीं किए। तो यहाँ पर आप देखें $50 जिसने खर्च किए होंगे उसके 2 चेक मार्क हो गए, उसको ज़्यादा टोकन्स मिले होंगे। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आपको खामखा यहाँ पर फीस खर्च करनी है। आपकी स्ट्रेटजी ऐसी होनी चाहिए कि आपको फीस बचानी है। लेकिन जब आप ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांजैक्शंस करोगे, हर हफ्ते ट्रांजैक्शन करोगे, अलग अलग चीज़ों को यूज़ करोगे, अलग अलग टोकन्स में ट्रेड करोगे, तो ऑटोमेटिकली आपकी फीस यहाँ पर जाएगी। zksync की अगर मैं बात करूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तकरीबन 0.15 इथेरियम मेरा फीस यहाँ पर जा चुका है। अब ये कितना होता है, यूँ समझ लो तकरीबन $300 के अराउंड होता है। इतना फीस मैं ऑलरेडी स्पेंड कर चुका हूँ। तो ये जो क्राइटेरिया है इसमें आपको खामखा में फीस खर्च नहीं करनी। टोटल अगर आप $100 भी खर्च करते हो, क्योंकि आने वाले टाइम में भी आप इनके प्लेटफॉर्म्स को यूज करोगे, zksync हो या layer zero हो, तो भी आप काफ़ी सारे चेक मार्क को हिट कर जाओगे। क्योंकि अगर zksync ने ये क्राइटेरिया रखी भी सही तो वो ऐसे होगी $10, $25, $50, $100, तो बहुत सारे बॉक्सेस को आप ऑलरेडी चेक मार्क कर चुके होगे। ये क्राइटेरिया सिर्फ आपके साथ शेयर करनी थी कि आने वाले टाइम में हो सकता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि खामखा फीस खर्च करें। बस जो स्ट्रेटजीज मैं बताता हूँ उन स्ट्रेटजीज को फॉलो करें, आप एयर ड्रॉप के लिए एलिजिबल होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा टोकन्स के लिए एलिजिबल होंगे। श्योरिटी नहीं है, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस मुझको ये कहता है। ठीक है दोस्तों, तो ये थी मेरी आज की वीडियो। 3-4 दिन में मैं एक ही वीडियो बनाता हूँ, तो थोड़ा सा सपोर्ट दिखाएं। वीडियो आपको कैसी लगी काइंडली मुझे बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, ट्विटर के ऊपर शेयर करें, ट्विटर के ऊपर मुझको फॉलो भी करें। ठीक है दोस्तों, बार बार हर वीडियो में मैं कहता हूँ कि ट्विटर के ऊपर मुझको फॉलो करें, छोटी मोटी पोस्ट मैं वहीं पर करता हूँ। बस सपोर्ट दिखाते रहें, आपके लिए ज़बरदस्त कंटेंट मैं लेके आता रहूँगा। आज के लिए इतना ही, आपसे मैं फिर मिलूंगा एक और वीडियो में एक और ज़बरदस्त टॉपिक के साथ।